अलग गाइस, चालू करते हैं अपना calorimetry का chapter. My name is Ritesh Dahiya and इस चैप्टर में हम बात करने वाले हैं हीट, आपकी calorimetry जो है, जो आपकी ओल्डेस्ट साइंस कही जाती है उसके बारे में, ठीक है। सो हीट को हम यहाँ पे जो calorimetry है उसको हम ओल्डेस्ट साइंस कहते हैं फॉर द सिंपल रीज़न कि हथियार, लोहा पिघला के हथियार बनाने वाला जो काम था वो हम पता नहीं कितने सदियों से करते आ रहे हैं। So this is the oldest science that human being has have known, ठीक है। सो यहाँ पे शुरुआत करते हैं। सबसे पहले समझते हैं हीट क्या है। हम कहते हैं heat is a form of energy which flows from hotter body to colder body. तो हीट हमेशा हम कहते हैं जिसका टेम्परेचर ज़्यादा है उससे फ्लो करती है, जिसका टेम्परेचर कम है उसकी तरफ। Heat ceases to flow when temperatures are same. तो अगर दोनों के टेम्परेचर यहाँ से वहाँ हीट कर बह के जा रही है, अगर दोनों का तापमान टेम्परेचर बराबर आ गया, उस केस में हम कहते हैं कि अब आपकी हीट फ्लो करनी बंद कर देगी। The process of transfer of heat जो है वो आपका नॉन मैकेनिकल प्रोसेस है। इसका मतलब ये है कि there is no mechanical work involve in the process of heat transfer. जब हीट आपकी यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र होती है तो उसमें कोई मैकेनिकल प्रोसेस की आपको ज़रूरत नहीं है। हीट जो है वो आपकी स्केलर क्वांटिटी है। अमाउंट ऑफ हीट जो है उसको हम कैलोरी में मेजर करते हैं यूजुअली, बट कैलोरी आपकी ऐसा यूनिट नहीं है, ऐसा यूनिट इसकी आपकी जूल है। उसके लिए हम यहाँ पे मैकेनिकल इक्विवेलेंट लिखते हैं, इसको ध्यान रखना। हम कहते हैं कि एक calorie is equal to four point one eight joule. तो एक कैलोरी की वैल्यू है, जब आप उसको मैकेनिकल इक्विवेलेंट जूल में कन्वर्ट करते हैं जो आपकी ऐसा यूनिट है, उसको आप 4.18 या फिर 4.2 से जब जूल को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो कैलोरी की वैल्यू आ जाती है, ठीक है। ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम कहते हैं specific heat. Now specific heat इसको हम ऐसे डिफाइन कर रहे हैं, यहाँ पे ग्राम स्पेसिफिक हीट दो आती है, ग्राम और एक आपकी मोलर। ग्राम की बात यहाँ पे होती है यूजुअली, मोलर स्पेसिफिक हीट की बात हम आपके केटीजी और थर्मोडायनेमिक्स के चैप्टर में करते हैं, बट ये आइडेंटिफाई यहाँ भी कर लेते हैं, दोबारा एक बार फिर उस पर डिस्कशन कर लेंगे। आ, हम कहते हैं यहाँ पे specific heat, amount of heat required. अगर आपके पास कोई बॉडी है, उसका 10 ग्राम, 50 ग्राम, 100 ग्राम वेट है, उसका टेम्परेचर आप एक डिग्री से बढ़ाना चाहते हैं तो कितनी हीट आपको देनी है पर ग्राम, दैट इज कॉल्ड आपकी gram specific heat. If nothing is mentioned उसको हम यूजुअली ग्राम स्पेसिफिक हीट को मानते हैं कि वो आपके डिफॉल्ट वैल्यू है। इसको हम कहते हैं कि अमाउंट ऑफ हीट जो आपको सप्लाई करनी है, तो आपने जो हीट सप्लाई करनी है आपकी बॉडी है उसको आप हीट दे रहे हैं और आप चाहते हैं कि इसका टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाए। पहले 10 डिग्री था, 15 हो जाए, 20 था उसका 30 पहुंच जाए, आप चाहते हैं टेम्परेचर उसका बढ़ जाए, तो अमाउंट ऑफ हीट जो है वो आपकी प्रोपोर्शनल होगी डेल्टा टी के। ये आपका प्रोपोर्शनल होगा कि उसका ओरिजिनल मास कितना है। इन्हीं को जब हम कंबाइन करते हैं तो हम कहते हैं Q will be equal to M multiplied by S delta T, ये आपकी अमाउंट ऑफ हीट हो जाती है। ये ध्यान देना है कि यहाँ पे आपके लिए फन फैक्ट ये है कि ये इकलौता ऐसा एरिया है जहाँ पे आप जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है उसको आप बीच में लिखते हैं। यूजुअली जब हम लिखते हैं G M one M two by R square तो जी पहले आता है, K Q one Q two by R square K पहले लिखते हैं। प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट यूजुअली हम बीच में लिखते हैं, बट यहाँ कन्वेंशन ऐसा है कि प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जो ऐसे आपका वो बीच में आता है, ठीक है। एस की वैल्यू जिसको हम स्पेसिफिक हीट कहते हैं उसकी वैल्यू हो जाएगी Q divided by M delta T. तो अमाउंट ऑफ हीट जो हमने सप्लाई की है डिवाइडेड बाय मास और जितना टेम्परेचर बढ़ाया है। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना कि it is property of substance और मटेरियल। तो कॉपर की स्पेसिफिक हीट अलग होएगी, वाटर की अलग है, एल्यूमिनियम की, ब्रास की, स्टील की, हर मटेरियल की स्पेसिफिक हीट उसकी अपनी प्रॉपर्टी है। तो यहाँ अगर आप टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा हीट देनी पड़ेगी। उसी मटेरियल का आप अगर डबल मास ले आएँ तो आपको डबल हीट देनी पड़ेगी। ये आपकी कांस्टेंट वैल्यू है, ये आपकी प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। यूनिट इसकी होएगी एसआई में देखेंगे तो जूल पर आपका किलोग्राम और डिवाइडेड बाय केल्विन ये आएगा। या फिर अगर एसआई में ना बात करके हम सीजीएस में जा रहे हैं तो हम लिखेंगे calorie gram per degree centigrade. Calorie है, यहाँ पे एक और नई चीज़ है, उसको हम डिफाइन करते हैं। कैलोरी जो है, हम हमने कहा हीट, ठीक है, हीट हमने वो सारी बातें कर ली। हम कहते हैं एक कैलोरी को भी हमने यहाँ डिफाइन किया हुआ है, तो एक calorie is the amount of heat required. अगर आपका पानी है जिसका टेम्परेचर आप 14.5 डिग्री से बढ़ा के 15.5 डिग्री पे लेके जाना चाहते हैं, उसमें जो हीट रिक्वायर्ड है वो अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड आपको उसको कैलोरी कहते हैं। ये हमने नाप रखी है, ये स्टैंडर्ड आपकी डेफिनेशन है। So it's defined as the amount of heat required to raise temperature of 1 gram of water from 15.5 to, uh, from 14.5 to 15.5 degree centigrade, इसको आप एक कैलोरी कहते हैं। ऑलराइट, चलो नेक्स्ट uh, यहाँ पे बात करते हैं कि हीट कैपेसिटी या थर्मल कैपेसिटी क्या है। स्पेसिफिक हीट तो आपकी एक मटेरियल की प्रॉपर्टी हो गई, पर आपके पास जो एक कंटेनर है, आपके पास जो एक बॉडी है, वो कितनी हीट कैपेसिटी रखता है, उसका पैरामीटर हम यहाँ पे लेते हैं। Amount of heat required to raise the temperature of a whole body by 1 degree centigrade. और आपकी जो थर्मल कैपेसिटी या हीट कैपेसिटी आ जाती है वो आपकी हो जाएगी तो उसकी स्पेसिफिक हीट मल्टीप्लाइड बाय उसका अपना मास। तो अगर 1 ग्राम है तो उसकी हीट कैपेसिटी अलग होगी, 10 ग्राम है उसकी हीट कैपेसिटी 10 टाइम्स हो जाएगी जो 1 ग्राम की है। और इसकी value delta Q divide by delta T आ जाती है। तो जितनी हीट आपने सप्लाई की पर डिग्री सेंटीग्रेड या पर डिग्री केल्विन, वो आपकी हीट कैपेसिटी हो जाएगी। नेक्स्ट चीज़ हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं which is called water equivalent. ना इसको ऐसे देखना कि कभी भी आप लिक्विड, वो बहुत सारे अपने ऐसे सवाल बनते हैं कि आपका पानी था उसमें आपने बर्फ़ डाल दी, स्टीम पास कर दी, इस तरह की जब कहानी करते हैं, उस पानी को इंडिपेंडेंटली आप उसको गर्म नहीं कर सकते। उस पानी के साथ आपका एक कंटेनर भी आएगा, उस कंटेनर में वो लिक्विड रखा होएगा। यहाँ पे हम कहते हैं कि अगर उस कंटेनर से आपको उसकी स्पेसिफिक हीट और उसके मास से आप डील करना नहीं चाहते हैं तो यहाँ पे हम एक चीज़ डिफाइन कर देते हैं which is called water equivalent. हम ये कहते हैं कि कंटेनर ऐसा है कि मान लीजिए कंटेनर की हीट कैपेसिटी की हम बात करें वो ऐसी है कि जैसे 10 ग्राम पानी, तो मतलब 10 ग्राम पानी का 10 डिग्री, 50 डिग्री, 20 डिग्री जो टेम्परेचर बनाने के लिए, बढ़ाने के लिए जो हीट देनी थी, वो ही हम कहते हैं इस कंटेनर की रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पे हम यूज़ कर लेते हैं वाटर इक्विवेलेंट। इसको यूज़ करने के बाद सवाल बहुत आसान हो जाते हैं अपने। हम कहते हैं it is defined as the mass of water which would absorb or evolve the same amount of heat as is uh, done by the body in rise in rising or falling through the same uh, range of temperature, उसको हम वाटर इक्विवेलेंट कहते हैं। यूजुअली इसको W से डिनोट करते हैं। तो डेल्टा क्यू जो आपकी एम एस डेल्टा टी होती थी, उस केस में अब हम कह देंगे यहाँ पे एम एस की जगह अब हम यहाँ डब्ल्यू यूज़ कर लेंगे और यहाँ पे डेल्टा टी से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इस केस में जो हीट रिक्वायर्ड है to raise the temperature of this container, वो आप यहाँ डब्ल्यू वो यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये वाटर कंटेनर यूज़ हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, वाटर इक्विवेलेंट। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं स्पेसिफिक हीट, जिसको हम कहते हैं मोलर स्पेसिफिक हीट। तो अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड, एक आपका मोल सब्सटेंस है उसका एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ाना है, उसके लिए जितनी हीट चाहिए उसको हम कहेंगे molar specific heat. Gram specific heat थी कि एक ग्राम का टेम्परेचर बढ़ाने के लिए कितना आपको अमाउंट चाहिए, यहाँ पे कह रहे हैं हम एक मोल का टेम्परेचर बढ़ाने के लिए आपको कितनी स्पेसिफिक हीट चाहिए उसको हम मोलर स्पेसिफिक हीट कहेंगे। डेफिनेशन अगेन वही सेम है, amount of heat required to raise the temperature for body of one gram mole, ठीक है, वन ग्राम मोल आ गया यहाँ पे बाय वन डिग्री सेंटीग्रेड। और ये जो सी से हम इसको डिनोट करते हैं, यूजुअली आपकी जो ग्राम स्पेसिफिक हीट है उसको हम एस से डिनोट करते हैं, इसको सी से करते हैं, so that we can differentiate. इसकी वैल्यू आ जाएगी M Q divided by M delta Q, तो इसकी वैल्यू होगी आपका टोटल मास डिवाइडेड बाय आपका molar mass multiplied by Q delta T, आपकी वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। ये कहलाती है आपकी ग्राम स्पेसिफिक हीट। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अब मैं आपको कुछ डेटा दे रहा हूँ, वो सवाल सॉल्व करने में बहुत यूजफुल डेटा है, वो आपको अच्छे से कंठस्थ होना चाहिए, वो डेटा आपको अच्छे से आना चाहिए। हम कहते हैं स्पेसिफिक हीट जो आइस है, आइस की स्पेसिफिक हीट जो होगी, आइस का टेम्परेचर अगर आपको एक डिग्री बढ़ाना है उसको हम कहते हैं 0.5 कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेंटीग्रेड आपको चाहिए। इसी को जब हम ऐसा यूनिट में कन्वर्ट करते हैं तो ये आपका 21 जूल पर किलोग्राम, ध्यान रखना यहाँ पे ग्राम का था वहाँ किलोग्राम कर रहे हैं, पर केल्विन आपको इतनी हीट चाहिए। टेम्परेचर अगर आपको वाटर का बढ़ाना हो तो एक ग्राम पर एक कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए आपको। स्टीम का अगेन फिर आपका पॉइंट फाइव होता है। इस डेटा को आपको ध्यान रखना है, ये रात को दो बजे भी आपको ध्यान होना चाहिए, आपके पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं होगा, नहीं तो कैलोरीमीटर के सवाल नहीं होंगे आपसे, ठीक है। सिंपल सी वो बात है। ये आपकी स्पेसिफिक हीट आती है आइस की, वाटर की, और कोई मुश्किल डेटा भी नहीं है। आइस की और स्टीम की पॉइंट फाइव है और वाटर की वन है ग्राम पर Calorie per gram per degree centigrade. Now next यहाँ पे बात करते हैं फेज चेंज की। फेज चेंज हम ये कहते हैं कि the term phase describes a specific state of matter such as solid, liquid और गैस। हमने यहाँ नोटिस किया कि आपका कंटेनर था, उस कंटेनर में अभी तक हमने कहा कि भाई टेम्परेचर आप हीट दोगे तो टेम्परेचर चेंज होएगा। हमने नोटिस किया कि हम हीट दिए जा रहे हैं और टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा है। उस केस में कि अगर आपने हीट प्रोवाइड की और आपका लिक्विड का टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ है तो हो सकता है वो लिक्विड स्टीम में कन्वर्ट हो रहा हो। सॉलिड है, उसका आप हीट दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, टेम्परेचर चेंज नहीं हो रहा। हो सकता है वो सॉलिड इस वक्त अपनी स्टेट चेंज करके लिक्विड में जब कन्वर्ट हो रहा हो और इस वजह से टेम्परेचर आपका चेंज नहीं होएगा। इस फिनोमिना को हम कहते हैं आपका फेज चेंज। आपका सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस आपका स्टेट चेंज होता है, इसको हम फेज चेंज भी कहते हैं। सो ये सॉलिड है, सॉलिड पे आपने इसको हीट प्रोवाइड की है, लिक्विड बन जाएगा। लिक्विड है या वाटर का एग्जांपल है, लिक्विड है 100 डिग्री पे आप उसको और हीट दिए जा रहे हैं, वो आपकी स्टे, स्टीम में कन्वर्ट हो रही है। एक बार सब स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा, उसके बाद आप हीट देंगे तो वो फिर आपका स्टीम का टेम्परेचर बढ़ेगा। सिमिलरली, सॉलिड है, उसकी आप हीट लेंगे तो अगर वाटर है जैसे, ठीक है, तो हीट अगर, अगर आप सॉलिड है उसको हीट देंगे तो यहाँ से यहाँ वो लिक्विड बनेगा, उसकी हीट आप एक्सट्रैक्ट कर लेंगे तो लिक्विड से आपका सॉलिड कन्वर्ट हो जाएगा एंड दिस वे स्टीम आपका लिक्विड में और लिक्विड आपका स्टीम में कन्वर्ट होता है। और transition from one phase to another phase, this is called phase change. और यहाँ पे हम ये चीज़ डिफाइन करते हैं which is called latent heat, कि आपने कितनी हीट दी है हाँ, वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि कितनी हीट देनी है अपने को फेज चेंज करने के लिए। Amount of heat required to change the state of mass M from substance, this is called आपका लेटेंट हीट। एल जो है आपका लेटेंट हीट कहलाता है। सो एल की जो यूनिट होएगी उसको हम लिखते हैं कैलोरी पर ग्राम। नोटिस करना यहाँ पे डिग्री सेंटीग्रेड नहीं है, जो आपकी स्पेसिफिक हीट थी उसका पर डिग्री सेंटीग्रेड भी यहाँ पे फैक्टर था, यहाँ पे वो पर डिग्री सेंटीग्रेड नहीं है बिकॉज यहाँ टेम्परेचर चेंज ही नहीं हो रहा है। तो Q will be equal to कितनी हीट रिक्वायर्ड है उसका पूरा, पूरे ऑब्जेक्ट का या पूरे कंटेनर में जितना भी आपका लिक्विड भरा था उस लिक्विड को सारे को आपने स्टीम में कन्वर्ट करना है। तो Q will be equal to M L, जितना mass multiplied by latent heat. पूरी आइस पिघलानी है तो आपका Q will be equal to M L. Now आपने अगर हीट कम दी है तो ये पॉसिबल है कि पूरी आइस आपकी लिक्विड में ना बदले, उसमें से कुछ पोर्शन तो लिक्विड में कन्वर्ट हुआ, कुछ अभी भी आइस ही है बिकॉज आपने हीट इतनी नहीं दी वहां पे। हालांकि इस चीज़ को ध्यान रखना, काम आता है सवालों में। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे डेटा की। यहाँ पे हम दो चीज़ें डिफाइन करते हैं, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन और latent heat of vaporisation. For water at its normal freezing temperature और melting point the latent heat of fusion वो कहलाता है जब हम आइस से वाटर में कन्वर्ट कर रहे हैं तो ये डेटा आपने ध्यान रखना है। लेटेंट हीट ऑफ आइस जो है उसको हम लिखते हैं 80 calorie per gram. Latent heat of vaporisation होता है कि वाटर को आप स्टीम में कन्वर्ट कर रहे हैं, वो आपका आएगा 540 कैलोरी पर ग्राम। ठीक है, ये डेटा आपको ध्यान होना चाहिए एल की। तो आपकी स्पेसिफिक हीट की तीन वैल्यू हो गई, मैं एक बार फिर लिख देता हूँ आपके नोट्स के लिए।
स्पेसिफिक हीट की जब हमने बात की तो एस आइस जो है उसको हमने लिखा 0.5 और स्पेसिफिक हीट वाटर की हमने लिखी 1, स्पेसिफिक हीट ऑफ स्टीम की हमने लिखी 0.5। लेटेंट हीट जब आप आइस की लिखेंगे so this will be equal to 80 calorie per gram, और लेटेंट हीट जो स्टीम की लिखेंगे आप आ, उसको हम लिखते हैं this will be equal to 540 calorie per gram. ये डेटा आपको ये पाँचों ध्यान रखना है। ऑलराइट, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, इसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं, आपके बहुत कम इसके ऊपर बात होती है, बट आपका ये कहते हैं variation of latent heat with temperature and pressure. तो ये पॉसिबल है कि अगर हम अपना टेम्परेचर और प्रेशर, अभी तक जो हम बात कर रहे थे वो सारी एस टी पी पे बात हो रही थी कि भाई स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर है। अब हम यहाँ पे कुछ कंडीशन ऐसी बनाते हैं कि आपके ये ट्रिपल पॉइंट कहते हैं। इस ट्रिपल पॉइंट पे ऐसा होता है कि आपका जैसे लिक्विड जो है वो पहले जैसे सॉलिड है, सॉलिड पहले लिक्विड में बदलेगा और लिक्विड जो है आपका फिर उसके बाद गैसियस स्टेट में बदलेगा। हम यहाँ पे टेम्परेचर प्रेशर की चीज़ों पे ऐसे खेल सकते हैं कि सॉलिड डायरेक्ट आपका स्टीम में कन्वर्ट हो जाए वगैरह वगैरह, ठीक है। उसके लिए आपके ये वेपराइजेशन और फ्यूजन के ये आपके ट्रिपल पॉइंट्स हैं, इन चीज़ को ध्यान रखना। ये आपका ट्रिपल पॉइंट है, इस पॉइंट पे आपकी जो मैटर है वो तीनों स्टेट पे एग्जिस्ट कर सकता है कि वो लिक्विड भी है, सॉलिड भी है, गैस भी है। अब आप टेम्परेचर प्रेशर चेंज करो तो आपको लिक्विड से डायरेक्ट स्टीम बन जाएगी या फिर स्टीम से डायरेक्ट आपका सॉलिड बन जाएगा and the other way round, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना। ऑलराइट, चलो नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं प्रिंसिपल ऑफ calorimetry की। Now calorimetry जो इस चैप्टर में हम बात कर रहे हैं, तो calorimetry जो है उसका मतलब होता है measuring heat. When two bodies, one being solid uh, and other liquid, usually ये वाला केस लेते हैं हम, at different temperature are mixed. अगर हमने मिक्स किया है तो यूजुअली हम कहते हैं कि बर्फ में आपके पानी में बर्फ डाल दी, ठीक है। If that is a scenario, कई बार जरूरी नहीं ऐसा हो, दो लिक्विड भी मिक्स कर सकते हैं, बट दो सॉलिड सॉलिड बगड़ में रख के अगर उनका काम करें तो हीट आपका कंडक्शन और कन्वेक्शन और रेडिएशन वाली कहानी हो जाएगी। यहाँ पे हम कहते हैं पूरे सिस्टम का टेम्परेचर आपका चेंज होएगा। At different temperature are mixed, heat will be transfer from body at higher temperature to a body at lower temperature till दोनों का टेम्परेचर बराबर हो जाए। और इस केस में हम यहाँ पे कहते हैं कि ये आपका प्रिंसिपल ऑफ calorimetry कहलाता है कि heat gained by one, one body will be equal to heat loss by another body. इस केस में हम आपका लॉसलेस सिस्टम मानते हैं, एनवायरनमेंट में आपकी लॉसेज नहीं हुए ऐसा मानते हैं। तो हीट लॉस जो होएगी एम एस डेल्टा टी से लिखेंगे तो जिस बॉडी ने हीट लॉस की है उसके लिए लिखेंगे आप एम एस मल्टीप्लाइड बाय उसका initial temperature minus final temperature, तो ये इसका डेल्टा टी आ गया, will be equal to दूसरे बॉडी ने जो हीट गेन की है, so this will be equal to M S multiplied by ये उसका डेल्टा टी आ गया। नोटिस करना यहाँ पे जिस बॉडी का टेम्परेचर पहले हाई था उसका दूसरे वाले का लो था, मांड वाली होके दोनों में ठीक ठीक लगा लो वाली बात करके टेम्परेचर कहीं बीच में सेट होएगा। अगर दोनों का मास और एस का प्रोडक्ट सेम है तो आपका एग्जैक्ट सेंटर पे 100 है और ये 50 है तो 75 पे सेट हो जाएगा। तो ऐसे कोई ज़बरदस्ती नहीं है, दोनों की एम और एस की वैल्यू पे डिपेंड करेगा। तो ये 50 है 100 है, हो सकता है आपका फाइनल टेम्परेचर 90 भी आ जाए, हो सकता है 60 भी आ जाए, वैल्यूज़ पे डिपेंड करेगा, ठीक है।
प्रिंसिपल ऑफ calorimetry जो है ये आपका कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के प्रिंसिपल पे बेस्ड है। हम कहते हैं यहाँ पे initial energy is equal to final energy, या फिर loss of energy by one will be equal to gain of energy by the second one. ये आपका प्रिंसिपल ऑफ calorimetry है। नाउ हीटिंग कर्व यहाँ पे हम बात करते हैं, अच्छा सा कर्व है, uh, इसको मैं समझा देता हूँ। हम ये कहते हैं कि हमने मान लीजिए एक सॉलिड लिया, इस केस में यूजुअली समझाने के लिए हम आइस, उसके बाद वो आपका वाटर और स्टीम का एग्जांपल लेते हैं। तो पहले आपका सॉलिड स्टेट में था, आइस यहाँ बनी हुई थी, आपने उसका टेम्परेचर बढ़ाया, ठीक है, और ये टाइम के साथ हम इसका ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं, टेम्परेचर आपने उसको बढ़ाया, तो यहाँ पे पहले जो सॉलिड था वो आपका उसका टेम्परेचर यहाँ पे चेंज हुआ। तो पहले टेम्परेचर मान लो माइनस बीस डिग्री था, उसके बाद इसका आप जैसे जैसे हीट दे रहे हैं उसका टेम्परेचर माइनस बीस से माइनस पंद्रह और आपका वो वैल्यू आएगी। उसके बाद वो जीरो डिग्री पे पहुंचेगा। जब वो जीरो डिग्री पे यहाँ पहुंचेगा उसके बाद वो आइस आपकी मेल्ट करेगी। जब वो आइस आपकी मेल्ट पूरी हो जाएगी उसके बाद वो कंटिन्यू, उसके बाद भी अगर आप कंटिन्यूस टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो उसके बाद जो आइस मेल्ट हो गया वाटर बन गया है उसका टेम्परेचर राइज होएगा। उसका टेम्परेचर जब वाटर की प्रॉपर्टी है कि वो जीरो से हंड्रेड के बीच में उसका टेम्परेचर रहता है, वो जब पहुंच गया तो उसके बाद वो बॉयल होना स्टार्ट होएगा और उसकी फिर स्टेट चेंज होएगी जिसको हम कहेंगे वो स्टीम में कन्वर्ट हो रहा है। एक बार पूरा वाटर स्टीम में कन्वर्ट हो गया, वाटर वेपर्स बन गए, उसके बाद जब आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो आपका बॉइलिंग पॉइंट जो हो गया, ये आपका बॉइलिंग वाला प्रोसेस था, उसके बाद स्टीम का टेम्परेचर 100 डिग्री से आप 120, 140, 150 स्टीम का टेम्परेचर लेके जा सकते हैं। ये कहलाता है आपका हीटिंग कर्व। नाउ इसमें जो इंपॉर्टेंट बात है स्पेसिफिक हीट जो है आपकी, ये ध्यान देना, ये इस वाली स्पेसिफिक हीट आप यहाँ से और यहाँ से नाप सकते हैं। इसके ऊपर आपकी जो, जो अभी डेटा हमने देखा था, specific heat is inversely proportional to the slope of जो आपका टेम्परेचर टाइम का ग्राफ आएगा, इस स्लोप पे डिपेंड करेगा। लेटेंट हीट जो होती है वो डिपेंड करेगा कि आपकी लेंथ कितनी ज़्यादा है, जो आपके जीरो स्लोप की लाइन है। तो आप हीट दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, लेकिन वो स्टेट कन्वर्ट हुए जा रही है, हुए जा रही है, तो वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि लेटेंट हीट कितना टाइम ले रही है, उतनी जितनी ज़्यादा लंबी लाइन उतनी ज़्यादा लेटेंट हीट है आपकी, ठीक है। तो इस पर अगर कोई थ्योरेटिकल सवाल पूछ ले इसको ध्यान रखना, या कैलकुलेशन करवा ले दो ग्राफ बना के कि एक ग्राफ ऐसे जा रहा है दूसरा ऐसे जा रहा है, बताओ किसी की स्पेसिफिक हीट ज़्यादा है किसकी कम है, इस चीज़ को ध्यान रखना कि स्पेसिफिक हीट तो इसका स्लोप का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होएगा और लेंथ ऑफ लाइन आपका लेटेंट हीट रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। चलो अब इसके ऊपर कुछ सवाल सॉल्व करते हैं। Question says a liquid of mass m, एक लिक्विड है जिसका मास आपका m है and specific heat C, specific heat C दी हुई है उसकी, is heated to a temperature two T, उसको आपने टू टी टेम्परेचर तक हीट किया है। अनदर लिक्विड जिसका मास m बाई टू है and specific heat two C है, is heated to a temperature T, दूसरे वाले को आपने uh, जिसका मास m बाई टू है, स्पेसिफिक हीट उसकी टू सी है, उसको टी टेम्परेचर तक आपने गर्म किया है। Now if these two liquids are mixed, अब उन दोनों को आपने मिक्स कर दिया है, सवाल ये रिजल्टिंग टेम्परेचर ऑफ मिक्सचर क्या होएगा। नाउ आपका जो सैंपल वन है सैंपल वन का मास अपने को दिया हुआ है एम, स्पेसिफिक हीट है उसकी सी और टेम्परेचर है उसका टू टी। दूसरा जो सैंपल है, दूसरा सैंपल है उसका मास है एम बाई टू और उसका स्पेसिफिक हीट है टू सी और उसका टेम्परेचर है टी। आपने इन दोनों को अब ऐड कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे हम कहेंगे heat loss by one will be equal to heat gain by other. तो इसका मान लीजिए फाइनल टेम्परेचर जो है वो टी डैश हो जाता है, ठीक है। फाइनल टेम्परेचर टी डैश या फिर टी मिक्स लिख देते हैं इसको, टी मिक्स आपका टेम्परेचर हो जाता है। तो हीट लॉस जो है ऑफकोर्स इसका टेम्परेचर ज़्यादा था तो इसका टेम्परेचर कम होएगा, इसका टेम्परेचर बढ़ेगा। हम कहेंगे heat loss by one will be equal to heat gain by another, ठीक है, by one will be equal to heat gain by two. Now इस केस में हम पहले वाले के लिए लिखेंगे, इस ये आएगा आपका एम मल्टीप्लाइड मास उसका एम है, multiplied by specific heat C दे रखी है, टेम्परेचर उसका चेंज हुआ है two T minus T dash will be equal to heat heat gain by other, उसको आप लिखेंगे M by two multiplied by specific heat उसकी दी हुई है अपने को टू सी मल्टीप्लाइड बाय जो उसका टेम्परेचर चेंज हुआ है, टेम्परेचर आपका final T M minus T dash, ये वैल्यू आप इसको ऐसे लिखेंगे। नाउ इस केस में अगर यहाँ देखेंगे एम मल्टीप्लाइड बाय सी, ये भी टू कैंसिल हो गया, एम मल्टीप्लाइड बाय सी है, ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे, तो ये वैल्यू बची two T minus T dash या टी एम लिख रहे थे इसको हम, टी एम लिख लेते हैं, ठीक है, विल बी इक्वल टू यहाँ बनेगा आपका टी एम माइनस टी। ना इसको इधर ले आए, इसको इधर ले जाएँ, तो इसका मतलब two T plus T will be equal to two T M. इसका मतलब है टी एम जो है उसकी वैल्यू आ गई थ्री बाय टू टी, ठीक है। ये आपका फाइनल मान वाली हो गए two by three by two temperature T बचेगा, सो विच मीन्स आपका option D three by two T would be the right answer. चलो अगला सवाल सॉल्व करते हैं। NEET में 2016 के एग्जाम में आपसे सवाल पूछा गया। Question says a piece of ice falls from a height h so that it melts completely. तो एक आपकी एच हाइट से आइस का टुकड़ा या आइस का गोला ऊपर से नीचे गिर रहा है और वो पूरा नीचे आते आते तक पिघल गया। पिघला क्यों? बिकॉज रास्ते में उसकी कुछ एनर्जी का जो पोटेंशियल एनर्जी थी वो आपकी हीट के फॉर्म में कन्वर्ट हुई। Only one quarter of the heat produce is absorbed by the ice. तो आपकी जितनी भी हीट आई वन क्वार्टर जो थी उसकी सिर्फ आपकी आइस ने वही एब्जॉर्ब की है। And all energy of ice gets converted into heat during its fall. वो सारी एनर्जी आपकी हीट एनर्जी में कन्वर्ट हुई, उससे आपकी आइस पिघल गई है। हमें बताना है हाइट की क्या वैल्यू होगी। ना थ्योरेटिकल सवाल है। क्वेश्चन मैं आपको एक बार फिर समझा देता हूँ। सिनेरियो ये कि यहाँ से आपका आइस का गोला एच हाइट से ऊपर से नीचे गिरा, यहाँ तक जब वो पहुंचा तो पूरा पानी में बदल गया था वो।
टकरा के नहीं, टकराने से पहले ही, और इसको मान लीजिए कंटेनर में है, वो सारी कहानी है। और जितनी भी एनर्जी थी आपकी, सिर्फ उसकी वन फोर्थ पोर्शन आपका हीट में गया है ना। ऊपर से नीचे जो आपका ये एम मास की आई से मान लो ऊपर से नीचे जब आएगा तो उसकी चेंज इन एनर्जी जो होएगी वो डेल्टा ई, उसको आप लिखोगे this will be equal to M G H, ठीक है। ये चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी हुआ है उसका ऊपर से नीचे आने में, इसका सिर्फ वन फोर पोर्शन आपका उसका स्टेट चेंज करने में गया है। सो इसको आप डिवाइडेड बाय फोर करें, this will be equal to M L. ये आपका, अ, एनर्जी में, अ, उसका स्टेट चेंज करने में इतनी हीट यूज हुई है। नाउ इसके बेसिस पे आप कह सकते हैं एच की वैल्यू हमें बतानी है क्या होगा, जी पता है, एल दिया हुआ है, सो इन दोनों इक्वेशन से दिखेंगे तो आप लिख सकते हैं H, uh, will be equal to four, M cancel हो जाएगा, फोर एल डिवाइडेड बाय जी, ये आपका, अ, रिजल्ट दे देगा अपने को। नाउ इसमें वैल्यू डाल देते हैं, सो विच मीन्स यहाँ पे आप लिख सकते हैं H, uh, this will be equal to four multiplied by L, L की वैल्यू दी हुई है अपने को three point four multiplied by ten to the power five, uh, divided by G, G की वैल्यू अपने को टेन दी हुई है। यहाँ पे, uh, थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए जी को टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ना देके न्यूटन पर किलोग्राम दे दिया है, ठीक है। तो it's the same thing. So इसकी एच की जो वैल्यू है ये हो जाएगी अपनी, uh, ये हो जाएगा फोर मल्टीप्लाइड बाय थ्री पॉइंट फोर, तो ये आपका हो जाएगा सिक्स, थर्टीन पॉइंट सिक्स, ये तो ये हो गया multiplied by ten to the power four. और यहाँ क्योंकि किलोमीटर में कन्वर्ट करना है तो वो कन्वर्ट कर लेते हैं, एच विल बी आएगा one thirty six kilometre. So based on this हम कह सकते हैं कि option A, uh, one thirty six kilometre, this would be the right answer. Alright, चलो अगला सवाल सॉल्व करते हैं। Question says, uh, steam at hundred degree centigrade is passed into twenty gram of water at ten degree centigrade. Uh, when water acquires temperature of eighty degree centigrade, सवाल है mass of, uh, water present will be. NEET दो हज़ार चौदह का सवाल है। देखो सिनेरियो मैं आपको समझाता हूँ हो क्या रहा है। सिनेरियो ये है कि ये आपका कंटेनर, इस कंटेनर में आपका पानी भरा हुआ है, पानी की जो इनिशियल कंडीशन है वो मास है उसका ट्वेंटी ग्राम और आपका टेम्परेचर है टेन डिग्री सेंटीग्रेड। नाउ इस केस में अब आपने क्या किया, यहाँ पे आपने स्टीम ऐसे मिक्स कर दी, इसमें आपने ऐसे स्टीम मिक्स की और स्टीम ये है, मान लीजिए एम मास की स्टीम आपने इसके थ्रू पास की है, ये आपका कहीं कंटेनर प्रेशर कुकर से कनेक्टेड है वगैरह वगैरह जो भी कहानी हो रही है, ठीक है। तो एम मास की स्टीम है, उसका टेम्परेचर सौ डिग्री सेंटीग्रेड है। नाउ जब ये स्टीम इसके साथ मिक्स हुई तो अब यहाँ पे इसका टेम्परेचर जो है वो फाइनल हो गया आपका अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड। ऑलराइट, अब यहाँ पे हमसे पूछा है नेट मास क्या होगा। नाउ ये चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पे जो आपका मास आएगा, मास ट्वेंटी ग्राम तो पहले जो पानी का है वो, प्लस आपने जो स्टीम को कन्वर्ट किया है तो स्टीम का पहले क्या होएगा, सौ डिग्री टेम्परेचर पे आपकी स्टीम है, वो आपकी हंड्रेड डिग्री टेम्परेचर पे स्टीम आएगी, उसका टेम्परेचर चेंज होएगा, उसके बाद वाटर बन के वो हंड्रेड डिग्री से उसका टेम्परेचर एट्टी डिग्री पहुंचेगा, उतनी हीट यहाँ पे रही, वो होएगी और ये फाइनल आपका ट्वेंटी प्लस एम करके ये आपका फाइनल आंसर होएगा, इतना मास आपका यहाँ पे होगा। नाउ इस केस में अगर हम प्रिंसिपल ऑफ calorimetry को अप्लाई करें कि heat loss by one is equal to heat gain by one, तो पहले देखते हैं आपकी स्टीम ने कितनी हीट लॉस की यहाँ पे। So let us say mass of steam जो है वो आपकी है एम मास है, this is mass of steam, वो आपकी यहाँ पे मिक्स हुई है, ये आपका एम मास है उसका। नाउ इस केस में हम यहाँ पे लिखेंगे एम मास ऑफ स्टीम की जब हम बात कर रहे हैं तो उसका जो हीट लॉस होएगा क्यू वन, उसको आप पहले लिखेंगे तो उसका जो पहले स्टेट चेंज हुआ है, सॉरी उसका जो पहले टेम्पर उसका हाँ स्टेट चेंज हुआ है उसको आप लिखोगे एम एल, फिर उसके बाद लिखोगे M S delta T. Now इसमें से अगर आप एम कॉमन ले लें, एम ऐसे भी अननोन है, this will be equal to L जो बचेगा आपका, ये स्पेसिफिक हीट इसका होता है 540 प्लस यहाँ पे आपका specific heat of water multiplied by temperature change, specific heat water आपका 1 मल्टीप्लाइड बाय टेम्परेचर चेंज हुआ उसका 100 माइनस 80, ये आपकी वैल्यू हो जाएगी। So which implies Q one will be equal to, ये बनेगा आपका 540 प्लस आपका 20 आ जाएगा, सो दिस इज 560 एम। इतनी आपकी हीट लॉस हुई है। नाउ ये हीट आपकी गई कहाँ, उसकी बात कर लेते हैं। सो, आपकी जो हीट जो यहाँ पे आपकी गेन हुई है, लेट्स टॉक अबाउट दैट। तो हीट गेन जो है उसको आप लिखोगे क्यू टू, हीट गेन की आपकी इस वाटर ने, तो हीट गेन जो होएगा उसका आप लिखोगे 20 ग्राम, इसको आप लिखेंगे फॉर्मूला इसका पहले मैं आपके लिए लिख दूं, so this will be equal to M S delta T, ठीक है। और एम एस डेल्टा टी की यहाँ वैल्यू हम लिखेंगे, this will be equal to 20 gram multiplied by S जो है आपकी specific heat of water 1 multiplied by temperature, उसका जो चेंज हुआ है वो हो गया एट्टी, सॉरी टेन से लेके 80 तक पहुंचा है आपका, ठीक है। तो इसको आप लिखोगे 80 माइनस 10, इनिशियल टेम्परेचर 10 था, अब वो 80 हो गया और इसकी वैल्यू हो जाएगी 20 मल्टीप्लाइड बाय 70, तो this will be equal to 1400। तो इतनी कैलोरी आपकी हीट वाटर ने गेन की है, उसको इतनी सप्लाई की है। नाउ calorimetry के प्रिंसिपल से हम इन दोनों को बराबर कर सकते हैं। सो वी कैन से आपका Q1 will be equal to Q2, यानी कि आपका 560 M will be equal to 1400, which implies जो M है आपका उसकी वैल्यू आ जाएगी 1400 डिवाइडेड बाय 560। Now zero cancel हो जाएगा, इसको जो आप कैलकुलेट करेंगे ये बचेगा आपका फाइव बाई टू, यानी कि इसकी वैल्यू आ जाएगी 2.5 ग्राम्स, 2.5 ग्राम्स। तो 2.5 ग्राम की स्टीम आपकी इस्तेमाल हुई है, यानी कि टोटल मास जो आपका फाइनल मास जो पूछा हुआ है, तो टोटल मास वो है आपका बनेगा 20 प्लस 2.5 यानी कि 22.5 ग्राम, ये आपका फाइनल मास होएगा, विच मीन्स आपका option number D 22.5 gram, this would be the right answer. I hope ये चीज़ आपको समझ में आई and I wish you all the best for your upcoming exam.